मैं प्रदीब कुमार मिस्र, प्रोफेसर केमिकल इंजिनिरिंग आई आई टी बी एच यू और आज हमारे साथ दो हमारे मित्र हाँ पर बैठे हुए हैं कानपूर में पहले अर्विन तृपाथी जी हैं आपका स्वागत है और अनिर सिंदूर जी भी हैं हमारे बीच आप दो के कारण है कि गंगा दिन पर दिन एक तरह से बिलुक्त होती जा रही है वैसे तो भारत की सारी नदियां एक तरह से बिलुक्त लकिकर हाँ यही नहीं है तो या तो मल जल है या तो सीवे स्टेट्मेंट प्लान से आ रहा है या इंडस्ट्रियल वेस्ट आ रहा है तो मैं पर अर्विन जी से बात करूंगा कि पिछले इतने दिनों में गंगा की समस्या साहिद गड़े संकर विध्यार्थी ने पहले बार उठाई थी जी उनीस सटाइस में उनीस गाओ एक बड़ी समस्या थी उसकी ओनर्शिप इस शहर के लोगों ने और आसपास के लोगों नहीं लिए गंगा से जुड़ा हुआ जिए जिसकी आय का सादन गंगा थी इसकी पहचान गंगा थी उसकी ओनर्शिप नहीं थी और वो खुद उससे दूर होता चला गया जग इंड़स्ट्री तेजी से बागती चली गई गई कानपूर और जो बाकी शहर हैं उनके बसावच में अंतर यह है कि कानपूर में और दोगिक और जो शहरी विकास है यानि गरेलू और दोगिक निवास वो एक साथ-साथ है तो उसका जो वेष्ट है उसको हम लोग लग आप अच्छी बात कर रहा है कि ऐसा प्लानिंग नहीं हुआ है और सारे और जल मलजल गंगा में गरने लगी यह तो एक और बात थी लेकिन अन्दिल जी मैं आपको लाना चाहूंगा डिस्किसन में लेकिन हमें गंगा में पानी दिखता ही नहीं बिठर बैराज के बाद द देखें हैं तो नामातर का पानी है और अगर मैं और आगे बढ़ू को सांभी की तरफ सेंग वेर्बूर की तरफ तो वहां रेत की सिवा दिखता ने कुछ और यहां तक कि हिंदू भी अब अपने लासों को साहिद रेत में दफन करना सुरू करती है यह सिस्सिति को आप कै पानी के से काम किया गया बीच में कहीं बेराज बना के कहीं बांज बना के कहीं डाइवर्ट करके तो इस तरीके से पानी को इस्थे जो सीधे चलना चाहिए था वो नहीं चलने दिया गया उसमें तमाम बाधाने उत्पन की नहीं इससे भी नदी मरने की का अगार करा है और पानी के पानी लेना चाहिए उससे कहीं कई गुना ज्यादा पानी हमने नजी का प्योंकर थे तो इस वजए से जहाना नजी नजी जो इन पत्राइब वह बिगड़ना से लिए अगर छिए तो आप गंगा परिफ्रिक्ष में अगर हम बात करें तो हमें लगता है जिसे बहु था प्रगंगा कैनाल अपर गंगा कैनाल जो मिडल गंगा कैनाल यह विडिए फ़स्गा न्हित फ沒有 पानिया था ज़ीं चुलियर कर लिया कि साइट में को रीन नदे नहीं बैचा लिया इनके पास भी व tão को देनी के लिए पानी नहीं बगता तो उसमें जब भी बीच में नदी है जो भी जवी जतनी भी आई उनको जो है ना उनका प्रीयोकों कर दिया और इतना ज्यादा प्रयोगकर्ना सुरू कर लिया कि सारी नहरे इनी नदीों से निकाला नखक़र दियिays, कि पहले ऐसा न पहने वाला पानी था इसको भी उनों ने लिनाशो कर दिया तो इससे बहुँ ज़गा डिस्टर्फूर्ट तो एक प्राब्लम तेज समझ में आती है कि जब नदी में पानी नहीं रहा तो आस पास से किसानों ने बोर्वेल किये होंगे और तालाव सुखे फिर उसके बाद न तो यह तो ठै हो गया चाहे सरकारी नीतिया रही हो चाहे पोलिटिकल नीतिया रही हो उसके कांड गंगा के फ्लो को हमने नष्ट किया अब बच्ची कुची बात रहेगी अरविंजी मैं फिर आपके पास आऊंगा कि उसके बाद जो अंधा धुन नाले आने सुरू हुए जिसे नदी ने एकदम प्रकृष भी चेंज कर दिया उसमें अध्योगिक भी हुआ और आपके डोमिस्टिक भी हुआ सिवेच आप किसको कितना जिम्मेदार मांगते हैं देखे नाले जितने भी तईके के नाले हैं ये सभी नाले मूलता है पर्यावरान के साथ बने हुए यानि जो भूगर्व की संदशना है उसके साथ साथ यानि चुमगी धाराओं के साथ साथ नाले और नदियों का विकास हुआ हुआ है दिक्कत यहां पर आई कि यह जो प्राकर्टिक नाले थे इनमें हमने शहरी और अद्दोगी का अपसिष्ट उसमें जो हो गया जिससे वो एक खराब क्वालिटी का पानी उसमें जाने लगा यानि जो बरसाती नाले से जो कभी नदी को रिचार्ज करते होंगे वो नाले ए उसने बहुत कंबध तरीके से जितने भी हमारे नाले से उन्होंने कोई भी शहरी करण और विकास अद्दोगी करण और शहरी करण दोनों काम अंग्रेजों नहीं हमें बताय लिखाय समझाये और शहरों का जन्द गाओं के अतिरेक पर होता है गाओं का सर्पलस है नहीं हो किसी भी बड़ी नदी के लिए उस को जोड नहीं दिया हुता, अगर हमने इन नालों का प्रबंधन किया होता तो नदियों का प्रबंधन आसानी हो गया हुता दो वाते हैं, एक हमें नाला नीटी बनानी चाहिए जाजए नदी नीटी किजागा, दूसरी बात मैं इसको दुसरे सब्सक्राइब में वहत भी कानव सब्सक्राइब तो आप वड़ी मत अदिकुन Ugh भी छी नदीं है बाधा तेनेरीजू करतेते हैं तो सिर्फ गंगागे जल को भूझको Chinese प्रदूसित कर दिया जहरी नहीं इसकाम में जो नियम बनाए गए उन नियमों को इंप्लिमेंटेशन नहीं किया गया इसके कारण जो है जो इंडिस्ट्रियल बेश्टेज जो निकल रहा था वो सारा का सारा बेतर्तिव होता चला गया उन्होंने यहां तक लिया कि अपना जो बेश्टेज था वो डाना सुखर दिया और परयावरां ने यह देखा ही नहीं क ओलो की कहां जा रहा है इसका पाना तो उससे जो विव फ्लिमेंट में noises और वो सिदे के सिदे नालियों में छोड़ दिया गया है यहां पर एक करेक्ट करना चाहूंगा जो हमारे प्रदूसर्ण नियंतरण बोर्ड का मानक है उसके बास उसके हिसाब से टैंडरीज को किवल अपना प्राइमरी टीटमेंट करना है और प्राइमरी टीटमेंट करके ट्रेन के मादलाफ से पूरा CTP में बेजना है उसके लिए पैसा भी पे कर रहे है तो फिर उनकी गुलती आप कहां देखते है यहां तो पर प्राइमरी में उसमें भी कोता ही कि या ले उसमें वितते अचार के नाते उसको बनıldUP अगर आ रहा है, तो उसमें से 50 mld शीजर शीजर निकाल दिया गया क्यों निकाल देते हैं? जो होना बुष्टे कारे है कैसे बुष्टाचार आप सुझा पाएंगे इसको? कैसे कारे है? उसमें क्यों है कि जो पानी का शोधन करना है इसके लिए जो जितना केमिकल उनको चाहिए एक तो केमिकल की चोरि और दूसरी जितने घंटे उसको चलना है उसमें डीजल की चोरि सबसे बड़ी चीत हमें लगती है कहें नहीं कहें, डीजल और बिचली की चोरिया जो कह लीजगे पंप नहीं चलाना क्योंकि पंप हाउसेज में भी जहां उनको डाइवर्ट करना है वहां पर डाइवर्जिन ज्यादा दिखते है एक संफेल है कानपूर में मैं बहुत साइब संफेल है एक संफेल है जिसमें तीन जनसेट लगे हुए है जो आठाइक गंटे काम करने है एक यह एक भी संफेल नहीं चलता आथाCr एक जिसक बीट नहीं चलता और पूरा पूरा डीजल ज्ला दिकारी की कंसें भी संफेल है तो घ्रटॉट कहा है क्या प्रस्टाचार्च कुछ और आप देखते इसमें अबताएंगे ? इसमें क्यवल माइंसेट चेंज करने की जорुत मानिटु किसका है? इंडूस्ट्रीवालों का ? मानिटूस्ट्रीज करना देन मेरे के खना कि हम निभाना हो गा मिक secularic cultures के हमहें लिमिटेड करना हो तो यहां पर मैं फड़ा से बता दूँ जो प्रसरकार के इस समय जो प्रयास हो रहे है या जो प्रयास इस्टूशन के माद्यम से हो कर रहा है वो सबसे पहले वाटर बैलेंस टेस्ट कर रहा है कि कितना पानी आपने लिया कितना पानी छोड़ा कितना यूच किया और इसी लि चीजे इंडस्टी की तुरद से यह है कि वो उवर प्रोड़क्शन करने के चक्कर में ज्यादा मुनाफ़ा करने के चक्कर में वो गंदे केमिकल यूज़ करते हैं और पानी ज्यादा करते हैं दूसरा जो म्यूनिस्पल कारपरेशन है या प्रसाशन है वो सीटीपी को क्या से नहीं चलाता, जल निगम पंप को नहीं चलाता, यह उसकी गलती है, और तीसरी गलती सायद कारपुर के नागरिकों की है, कि वहाँ खड़े क्यों नहीं होते, वह उनको मजबूर क्यों नहीं करते, कि आप CTP से बाइपास कैसे कर सकते हैं, एक निरने सुप्रीम कोड का है, कि चाहे शोधित हो या अशोधित हो, किसी भी तरीके का जल गंगा में नहीं मिलाया जाए, अगर यह ट्रीटमेंट का ट्रीटेड वाटर भी है, तो यह भी इंडिस्टी के डिलॉप्मेंट, रिसाइकिल किया जाए, और कतई, किसी भी दशा में, या खेती के रियूज में कि घ्याती गाव सुफ़ेर फूल की खेती होती थी, उन गाव में गुलाबा आदा नीचे से में जाता है था में बहुत से लोगों को जानता हूँ समय मिला ते मेले कि उंगलियां उस वाली में का मोदी काम करने से था सुटी, पेट की बीमारिया था और जो ऑनको जनजात ह क्या आपने कभी देखा कि ग्राउंड वाटर में अहां पर क्रोमियम है चलिए अब माल लिया एक बाद हमने माल लिया कि उद्ध्योग धन्दों को जेडल्डी पे जाना चाहिए सरकार का प्रयास भी हो रहा है जेडिश्चार्ज हो गया लेकिन क्या आप मुनिस्पल कार्प जहां जाते हकता है वह संबस्ट के बाद हम की तुरूटन सबस्ति करता है उलाद हो मिद्ध्ध्योर्ótम का लगा गन्दोटन कॉक्ण में कि यहान सेवेजिक में सब्स्राल के सब्स्क्राइज करते हैं तो अब ज़रूरत है कानपूर के जागरू नागरिकों का कोई भी वो जे डिल्डी हो, कोई भी multiplex बने, वो जे डिल्डी हो, अगर हम इंडिस्ट्री पे जोर लगा सकते हैं, तो हम समाज पर क्यो जोर ना लगाएं, और अकेला मकान वाला है, तो वो सिप्टिक टेंक बना के किवल उबर फ्लू क्यों ने बेजे, एक इसमें मेरा एक सुझा हो लेकिन विकास पादिकरन इसको कड़ाई से लागू नहीं करवा रहा है, तो विकास पादिकरन को, नगर महा पालिका को, उतरपदेश परूसर कंडूर बोड को, या केंद्र को मजबूर करने का काम तो साहँ हम लोगों को, हमें लगता है कि इसको बहुत ज्यादा और बात जब कल-कल बहत्वी हुई नदिया होगी और सुन्दर चहचा आते हुए जो चिडिया और जानवर होगे तो सायद हम जी पाएं मरी हुई जिंदगी जीने से बहतर है कि हम सुधरें, खुद सुधरें और जग को सुधारें दन्यवाद आपके साथ थोड़ी सी चर्चा हुई और मैं चाहूँगा कि इसका दूसरा हिस्सा एक जन्रल पेनरोमिक डिस्कृशन हो जहां बनारस भी हो और कानपूर भी हो और थोड़ी और बात हो